नमस्कार दोस्तों, आप सही का the victory ADDA पे स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं BSF HEAD CONSTABLE MINISTERIAL में जो आपका डीवी एंड पीएसटी होने वाला है, उसके लिए मैं आपको कई सारी टिप्स देने वाला हूँ, अपने एक्सपीरियंस को आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, जो मेरा एक्सपीरियंस यहाँ पर ITBP HEAD CONSTABLE MINISTERIAL में, जहाँ मैं selected, UP police selected, CISF, railway LP, UP triple S C, यहाँ जहाँ सिलेक्शन हुआ है वहाँ वहाँ का जो डीवी मैंने कराया है वो डीवी का एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। कोई भी ऐसे गूगल की तरह इंफॉर्मेशन नहीं, एकदम जो रियल है, जो ग्राउंड पे चीज़ें होती हैं, जो चीज़ें होती हैं, जो वहाँ जाने पे पता चलती है, वो सब आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक जो देखना है, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को subscribe कर देना, इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर लेना Suraj Srivastava टीवी डाल के, और हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर लेना, वहाँ पर आपको टेस्ट सीरीज मिल जाएगी BSF HEAD CONSTABLE MINISTERIAL की। तो चलते हैं वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, बच्चों के मन में बहुत सारे डाउट होते हैं, होने भी चाहिए भाई। पहली बार जहाँ जाते हैं वहाँ डाउट तो होता है और इंसान के मन में डर भी होता है कि हम कोई गलती ना करते हैं, तो उन गलतियों से बच जाएं तो बहुत अच्छा है। जैसे मुझे कोई गाइड करने वाला नहीं था, मेरे पास कोई ऐसा नहीं था, मेंटर नहीं था कि जो मुझे बता सके ऐसा करो वैसा करो। तो मैं अपने बारे में बता देता हूँ, ठीक है। मेरा ITBP HEAD CONSTABLE MINISTERIAL में सिलेक्शन हुआ था 2019 में, आपको पता है। तो उसका जो डीवी हुआ था मैं उसके बारे में बता देता हूँ। जब मैं गया वहाँ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए एडमिट कार्ड लेके गया, ठीक है। वहाँ पर पहले तो पीएसटी हुआ था, पीएसटी में हाइट वगैरह पहले उन्होंने अपना कर लिया था, नाप वगैरह कर लिया था। बस मैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बारे में बता देता हूँ। पीएसटी में भी बता देता हूँ, पीएसटी में तो रनिंग थी वहाँ पर, तो रनिंग वगैरह हो गई थी, उसमें चेस्ट नंबर वगैरह मिलता है, बायोमेट्रिक होता है, अपनी हाइट वगैरह नापेंगे, हाइट ऐसे खड़ा करा दिया नॉर्मली और बोला गर्दन उठाना नहीं, गर्दन नीचे मत करना, एकदम जैसे नॉर्मली गर्दन करते हैं ऐसे गर्दन करके और ऊपर से हाइट करके नाप दी मैंने। अब हाइट में डाउट क्या आता है बच्चों का कि सर क्या हाइट बहुत कम नापते हैं? ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है कि आपकी हाइट अगर एक बहत्तर है तो एक सत्तर नहीं नाप देंगे, थोड़ा बहुत अंतर आता है, ठीक है। जैसे मेरी हाइट 167.5 है, ठीक है, मगर आईटीबीपी मेरी हाइट कितनी नापी गई 167। क्यों? क्योंकि वहाँ जो रिक्वायरमेंट थी 165 थी, तो उन्होंने बोला 167 आ गया है तो पास तो हो ही गया हूँ, तो कोई दिक्कत नहीं। अगर मेरी हाइट, अगर मेरी हाइट होती 164, 4.5 आती, तब वो मेरी हाइट 2-3 बार नापते कि यार सही चलो इसको पास करा देते हैं कैसे भी करके 165 इसका कर देते हैं। मगर हाइट में 0.5 वगैरह का थोड़ा अंतर आता है, मगर अगर आपकी हाइट थोड़ी सी आ रही है अंदर तो आपको थोड़ा कोशिश किया जाता है कि आपको पास कर दिया जाए, ठीक है। तो हाइट वगैरह के बारे में टेंशन बिल्कुल मत लेना। चेस्ट के बारे में बता देता हूँ। चेस्ट वहाँ जब मेरा नापा गया तो यहाँ से फीता लगा के इसकी डिटेल वीडियो बनाऊंगा, फीता लगाया गया, उसके बाद चीज़ों को नापा गया, फिर एक्सपेंड करने के लिए बोला, फुलाने के लिए, फिर चेस्ट मैंने फुलाया, 5 सेंटीमीटर एक्सपेंड करना, वो सब चीज़ें हो गई। तो डीवी के बारे में बता दूँ, ये डीवी जब मैं वहाँ गया तो डीवी में सिंपल ही था, वहाँ पर बायोमेट्रिक फिर से हुआ मेरा, मेरा अंगूठा लग नहीं रहा था, फिर मैंने कैसे करके अंगूठा फिर लगाया वहाँ पर। वो लगाने के बाद फिर मेरा फिर डीवी के लिए भेजा गया, वहाँ कुछ फॉर्म फिलअप कराए गए, डॉक्यूमेंट चेक किए गए, मगर बहुत ज़्यादा इशू नहीं होता, ठीक है। जैसे बोलते हैं ना कि डॉक्यूमेंट आपका बहुत पुराना हो गया है या फिर आपने नया नया बनवा के लगे, कोई दिक्कत नहीं होती है, नॉर्मली हो गया। यूपी पुलिस में बताता, यूपी पुलिस में डीवी कैसे हुआ था। यूपी पुलिस में पहले जब मेरा लास्ट में जब डीवी हुआ और फिजिकल हुआ, तो पहले हमें वहाँ गए, हमें एक रूम में बैठा दिया गया, ज़्यादा कम बच्चे थे वहाँ पर। तो हुआ क्या, उसके बाद हम गए वहाँ पर, तो हमारे जाने के बाद हमें फिर बोल दिया गया कि अपने डॉक्यूमेंट वगैरह तैयार कर लो। तो जैसे हम अपना डॉक्यूमेंट दिखाए, डॉक्यूमेंट उन्होंने चेक किया, उसके बाद हमारा हाइट नपी। यूपी पुलिस में मैं फाइनली सेलेक्ट हो गया था। मैं लास्ट में जब वो दोबारा से हाइट नापे तो मेरी 167.5 वहाँ पर आई, मेरी एग्जैक्ट हाइट इतनी है, और यूपी पुलिस में चाहिए थी वन हाइट 168, ठीक है। तो वहाँ मैं पॉइंट फाइव से छट गया था, तो मैं वहाँ पर खड़ा हो गया, मैं खड़ा हो गया, हाइट मेरी नाप रहे हैं और मेरी हाइट कम आ रही थी, 0.5 कम आ रही थी। तो मजाक नहीं कर रहा हूँ, 10 मिनट तक उसने मेरी हाइट नापी है। वहाँ जो भी ऑफिसर था उसने बोला जब तक तुम संतुष्ट नहीं हो जाओगे, बोला मेरे ऊपर विश्वास नहीं है। वहाँ और भी कैंडिडेट थे, उन कैंडिडेट को बुलाया गया, बोला देखो बताओ इसको देख के क्या इसकी हाइट कम है कि नहीं है, बोला गैप है कि नहीं है। तो बीच में ऐसे पटरी डाल के दिखाया, देखो तुम्हारी हाइट कम है यहाँ पर ऐसे। तो फिर मैं बहुत ज़्यादा वहाँ रोया भी था। फिर उन्होंने फिर मुझे, जब आप रिजेक्ट हो जाते हो, ये भी होता है कि जब आप रिजेक्ट हो जाते हो तो आपको एक रिजेक्शन की लिस्ट, एक पेपर मिलता है जिसमें आपका लिखा रहता है कि किस वजह से आप रिजेक्ट हुए हो, तो वो लिखा रहता है, उस पर आपसे साइन वगैरह कराते हैं, उसके बाद आपको जाने देते हैं, ठीक है। सी I S F में क्या हुआ था, सी I S F में पहले क्या हुआ, सी I S F में जब हम गए अंदर, मेरा यहीं ऊंचाहार पड़ता है यूपी में, ऊंचाहार में था मेरा। तो हुआ क्या, वहाँ एन टी पी सी का लगा रहता है, एन टी पी सी का कैंप है, वहाँ सी I S F लगी हुई, वहाँ पर हम बुलाया गया था। वहाँ गए हम, वहाँ पहले हमको बैठा दिया गया लाइन से, ठीक है, लाइन से बैठा दिया गया। फिर एक एक करके फिर वहाँ पर ऐसे काउंटर बने थे, काउंटर बने हुए थे ऐसे, और वहाँ पर जो भी ऑफिसर थे वो चार पांच ऑफिसर वहाँ बैठे हुए थे। तो एक एक लाइन को बुला रहे थे। मैं गया, सबसे आगे बैठा हुआ था, ठीक है। उन्होंने मुझे कुछ फॉर्म प्रोवाइड किए, उसमें बोला डिटेल अपनी भर दो। वो फॉर्म में डिटेल मैंने अपनी भरी। उसके बाद मैं गया वहाँ पर, उन्होंने मेरा डॉक्यूमेंट वगैरह चेक किया। डॉक्यूमेंट चेक करने के बाद फिर वो मेरा पीएसटी लेने गए। फिर मेरी हाइट वहाँ नापे, तो वहाँ वहाँ हाइट एक सत्तर चाहिए थी, ठीक है, तो अब मेरी 167.5 ही थी, तो मुझे वहाँ से रिजेक्ट कर दिए, वहाँ डीवी। तो U I T B P head constable, railway, L P और इधर एम टी एस, ठीक है, एम टी एस में तो मैंने डीवी नहीं कराया, एम टी एस यहाँ से मैं सिलेक्टेड हूँ, बाकी इनके बारे में इनमें थोड़ा ये फोर्स की है इसलिए मैंने बता दिया, ठीक है। तो सी I S F में फिर बाद में हाइट वगैरह नापा गया था, उसके बाद चेस्ट वगैरह हाइट में तो छट गया, तो फिर चेस्ट नापे नहीं वहाँ पर। तो कहीं पर पहले डीवी करते हैं फिर फिजिकल लेते हैं, कहीं फिजिकल पहले लेते हैं फिर डीवी करते हैं, तो इस तरह से चीज़ें आगे पीछे होती हैं। तो आपका डाउट ये था कि हाइट में, हाइट में कम ज़्यादा, देखिए हाइट ज़्यादा नहीं नापते, जितनी आपकी रहती है उतनी नापते हैं, थोड़ा बहुत अंतर आता है। अगर आपकी हाइट है तो आपको क्वालिफाई करने की कोशिश करते हैं। इतना कोऑपरेटिव स्टाफ होता है वहाँ पर, इतने ज़्यादा कोऑपरेट करते हैं आपके साथ, क्योंकि उनको पता होता है कि यार बच्चे हैं अभी उनको पता नहीं है, तो वो आपको बताते रहते हैं हर चीज़, चेस्ट के बारे में भी। और चेस्ट में बता दो, चेस्ट में थोड़ा बहुत चल जाता है, अगर आपका नहीं हो पा रहा एक्सपेंड तो थोड़ा वो आपको बताते हैं, और एक्सपेंड करने का तरीका भी मैं आपको बताऊंगा कैसे करना है, इसकी डिटेल वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। वेट में, वेट में कोई बाहर नहीं होगा। मैं खुद I T B P head constable ministerial में मैं वेट में ओवर वेट था। मेरा जो वेट था वो मेरा वेट 160, मतलब मेरी हाइट वो सिक्सटी सेवन है और मेरा वेट जो था वो 67 था, यानी कि मैं दो तीन चार किलो में ओवर वेट था, फिर भी मुझे छाटा नहीं गया। तो ओवर वेट में या फिर वेट में किसी को नहीं छाटा जाता, ठीक है। डॉक्यूमेंट्स के बारे में बता ही दिया। ये देखिए, अगर आपके डॉक्यूमेंट में माता पिता के नाम वगैरह में गलती है, घबराने की ज़रूरत नहीं है। आधार कार्ड में गलती है, घबराने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी ज़रूरत नहीं है। उसके बाद रेलवे में कराया था, रेलवे में तो देखो हाइट वगैरह नापते नहीं है, वहाँ गए डॉक्यूमेंट में, वहाँ भी हमें एक फॉर्म पकड़ाया गया, फॉर्म को भर, भरा हमने, उसके बाद डॉक्यूमेंट हमारे चेक किए, उन्होंने डॉक्यूमेंट चेक किए सब कुछ आसानी से। फिर डॉक्यूमेंट चेक करने के बाद, और वो सबसे ज़्यादा जो डॉक्यूमेंट चेक करते हैं वो चेक करते हैं कास्ट सर्टिफिकेट को। जैसे कास्ट सर्टिफिकेट में ओबीसी एससी एसटी वाला चेक करते हैं, और वो चेक करते हैं आपके जो आपका एजुकेशनल डॉक्यूमेंट होता है उसको बहुत बारीकी से चेक करते हैं, कहीं फर्जी डॉक्यूमेंट तो नहीं बनवाया हुआ है। और आपका ई डब्ल्यू एस, ये डॉक्यूमेंट को बहुत ही बारीकी से, आधार कार्ड ये सब कोई चेक नहीं करता, ठीक है, इतने बड़े वो मतलब उतना वैल्यूबल नहीं है। उसके बाद यूपी ट्रिपल एस सी में भी ऐसे हुआ था, वहाँ पर भी गए थे, वहाँ पहले एक फॉर्म प्रोवाइड किया गया, वहाँ फॉर्म भरा हमने, फिर उसके बाद उस फॉर्म को भरने के बाद फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में गए, तो वहाँ पर भी उन्होंने बहुत जेन्युइन से बातें की, बहुत आराम से बैठाए, बोले घबराना नहीं है, आराम से बैठो, आराम से तुम्हारा डीवी कराएंगे। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपको बता रहा हूँ एट the end कि आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपकी कोई भी चीज़ें हैं, आप जाओ डीवी में, कुछ भी होगा वहाँ पता चलेगा। किसी के कहने पे या किसी के मना करने पे आप ऐसा मत करना कि वहाँ जाना ही नहीं, आप जाओ वहाँ पर, जो होगा वहाँ देखा जाएगा। मगर डीवी की एक टिप्स मैं आपको देना चाहता हूँ कि डीवी में कभी भी कोई भी डॉक्यूमेंट घर पे छोड़ के नहीं जाने। अगर आपके पास हाई स्कूल है, हाई स्कूल लेके जाना ओरिजिनल, इंटर लेके जाना है, ग्रेजुएशन भी लेके जाना है, अपना कास्ट सर्टिफिकेट आपके पास ओल्ड भी है तो ओल्ड भी लेके जाना है, न्यू भी लेके जाना है। जो जो डॉक्यूमेंट आपने बनवा रखे हैं वो डॉक्यूमेंट आपको लेके जाने हैं। कोई भी डॉक्यूमेंट ऐसे घर पे मत छोड़ देना एजुकेशन का। एनसीसी किया, एनसीसी का लेके चले जाना, कोई स्पोर्ट वाला, सारे डॉक्यूमेंट अपने आप साथ लेके जाओ। लगेगा तो अच्छी बात है, नहीं लगेगा तो घर वापस लेके चले जाना, और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जरूर लेके जाना। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की टिप्स यही है, मैं आपको देना चाहूँगा अपनी तरफ से, अपने एक्सपीरियंस से, कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपके पास जितने ज़्यादा डॉक्यूमेंट होते हैं उतने ज़्यादा आप स्ट्रांग होते हैं। जैसे कि मान लीजिए मैं किसी बात को प्रूफ करना चाहता हूँ, जैसे मैं प्रूफ करूँ कि मेरा नाम Suraj है, तो उसके लिए मुझे डॉक्यूमेंट दिखाने पड़ेंगे। अब मैं उस उसको साबित करने के लिए मैं जितने ज़्यादा डॉक्यूमेंट दिखाऊंगा कि देखो मेरा हाई स्कूल में है, मेरा इंटर में नाम है, मेरे पास आधार कार्ड है, पैन कार्ड है, प्राण कार्ड है, ठीक है, मेरे पास मेरा आइडेंटिटी कार्ड है सर्विस का, हर चीज़ में जितना डॉक्यूमेंट प्रस्तुत करूंगा उतना ज़्यादा मैं स्ट्रांग हो जाऊंगा कि हाँ सच में इसका नाम Suraj है। तो वो बता रहा हूँ ना कि जो भी आप डॉक्यूमेंट लेके जाएँ तो आप पूरे डॉक्यूमेंट लेके जाएं, तभी आप अपने आप को प्रूफ कर पाओगे कि हाँ मैं रियल आइडेंटिटी है मेरी, ये मेरा रियल डॉक्यूमेंट है। अगर आपको कहीं पर उनको डाउट लगता है कि यार ये डॉक्यूमेंट में डाउट लग रहा है, तो बोलो सर मेरे पास और डॉक्यूमेंट है जो इसको वेरीफाई कर देंगे, गलती है एफिडेविट बनवा के लेके चले जाओ। तो यही सब चीज़ें होता है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में बहुत ही माइंड को शांत रखना है, घबराना बिल्कुल भी नहीं। घबराता वही है जिसके डॉक्यूमेंट फर्जी होते हैं। अगर आपके डॉक्यूमेंट फर्जी नहीं है, मतलब कि फेक डॉक्यूमेंट नहीं है आपको, तो आपको घबराने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। आपको बिल्कुल शांति के साथ बैठना है वहाँ पर, वो आपको सब कुछ बताएंगे, क्योंकि उनकी भी नज़र आप पे रहती है, वो देखते रहते हैं कि कौन बच्चा डॉक्यूमेंट फर्जी होगा, तो वो तुरंत ही उनको समझ में आ जाएगा कि इसके डॉक्यूमेंट फर्जी हैं। वो डरने लगेगा, घबराने लगेगा, जवाब नहीं दे पाएगा। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में घबराना बिल्कुल नहीं है, आराम से बैठो। तो मैंने ये बता दिया, एमटीएस में मैंने कराया नहीं था क्योंकि मैं उस समय ट्रेनिंग में था, बाकी इन सब चीज़ों में मैंने कराया था, और बीआरओ में भी नहीं कराया था, ठीक है, बीआरओ में भी नहीं कराया था, तो वहाँ पर भी नहीं कराया क्योंकि सिलेक्शन तो हुआ था, सिलेक्शन तो हुआ मगर बाकी मैंने कराया नहीं था। तो यही से मैं बताना चाहता था कि ऐसी चीज़ें होती हैं डीवी में, बिल्कुल भी घबराने। मेरा एक्सपीरियंस सही है डीवी का कि आप जाओ, अपने डॉक्यूमेंट लेके जाओ, कोई भी दिक्कत नहीं, नए पुराने से कोई मतलब नहीं है, चाहे नया है चाहे पुराना है, लेके जाओ, वैलिड है इनवैलिड है लेके जाओ, ठीक है। पहले जितना समय है तो बनवा ही लो, ताकि जो उसका लास्ट डेट से पहले का बनवा लो। और जो मैंने आपको अदर वीडियो में बता रखा है कि, कि कहाँ से इशू होना चाहिए, वो इशू लेके जाओ। नाम में गलती है, पिता के नाम में गलती है, आधार कार्ड में गलती है, कोई दिक्कत नहीं, आप जाओ तो पहले वहाँ पर, वहाँ पर आपको सब कुछ हो जाएगा, ठीक है। तो मैंने, मुझे लगता है कि मैंने सारे डिस्कशन कर लिया आपके साथ। तो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल पे पहली बार आए हो चैनल को subscribe कर देना, इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर लेना, Telegram group से जुड़ जाना, और हमारे नए चैनल Indian Fouji Physical Academy को भी subscribe कर लेना, और ऐप को भी डाउनलोड कर लेना। वहाँ पर BSF HEAD CONSTABLE MINISTERIAL की आपको टेस्ट सीरीज मिल जाएगी। तो अभी के लिए अलविदा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.